हेलो दोस्तों, welcome to sleepy classes. तो आज के इस फ्यू मिनट सीरीज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे एक रीसेंट करंट अफेयर को, जहां हम बात करेंगे आरबीआई द्वारा जो एक रीसेंट मूव किया गया है कि उनके द्वारा अलाउ किया गया है कि इंडियन रेजिडेंट्स अब फॉरेन करेंसी अकाउंट्स ओपन कर सकते हैं इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज सेंटर, जो कि आपके गिफ्ट सिटी में लोकेटेड है। आइए समझते हैं क्या इस मूव का सिग्निफिकेंस है एंड थोड़ा सा Liberalized Remittance Scheme को भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। चलिए शुरुआत करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए जो 2025 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं कि यहाँ पर Sleepy Classes द्वारा फाउंडेशन बैच लॉन्च कर दिया जा चुका है। शेखर टू शेखर बैच है। खास बात है, बैच डिजाइन किया गया under the guidance of our very own Shekhar Dutt sir. अब इसमें एक सबसे खास बात जो मैं आपको बताना चाहूँगा वो ये है कि देखिए, मेंटरशिप की जब हम बात करते हैं तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई डेजिग्नेटेड वहाँ पर लोग होते हैं जो कि आपको मेंटरशिप प्रोवाइड करते हैं। यहाँ पर आपको फैकल्टी द्वारा ही मेंटरशिप प्रोवाइड की जा रही है, तो डेफिनेटली जाके चेकआउट कीजिए इस कोर्स को। आपके लिए डेमो वीडियोस, लेक्चर्स वहाँ पर अवेलेबल हैं, जाके देखिए उन्हें, एनरोल कीजिए एंड अपने 2025 के अटेम्प्ट को और बेहतर बनाइए। चलिए अब आज के टॉपिक के बारे में बात करें तो इस प्रकार के न्यूज़ आर्टिकल्स आपने जरूर देखे होंगे जहां पर लिखा गया है कि भैया बाहर पैसा भेजना अब और भी ज्यादा जरूरी और भी ज्यादा ईजी हो चुका है, राइट। जरूरी तो नहीं, ईजी हो चुका है। अब देखिए, हम ना ये टर्म रेमिटेंसेस जब भी सुनते हैं हमें लगता है कि जो पैसा देश के अंदर आ रहा है हम उसी को रेमिटेंस कहते हैं। जी नहीं, वो आपके इनवर्ड रेमिटेंसेस कहलाते हैं। आउटवर्ड रेमिटेंसेस कि देश में बैठा हुआ कोई व्यक्ति है वो अपने किसी भाई बंधु को बाहर कुछ पैसा भेज रहा है, वो आपके आउटवर्ड रेमिटेंसेस हैं, जिनमें ये पर्टिकुलर मूव बहुत ही एक सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है, जिसके माध्यम से आरबीआई ने यहां पर अलाउ किया है कि इंडियन रेजिडेंट्स अब अपना foreign currency accounts GIFT City का आईएफएससी में खोल सकते हैं, उन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में खोल सकते हैं, जिसके माध्यम से वो फॉरेन करेंसीज होल्ड कर सकते हैं इंक्लूडिंग यूएस डॉलर्स अपने उन अकाउंट में। तो जनरली जो हमारा इंडियन बैंकिंग सिस्टम है, यहाँ पर किसी के भी द्वारा जब अकाउंट खोला जाता है, कुछ पैसा होल्ड किया जाता है, तो हम सभी को पता है वो पैसा इंडियन रुपीज में होल्ड किया जाता है। बट इस पर्टिकुलर मूव के चलते यहां पर अब जो अकाउंट्स खोले जाएंगे उनमें फॉरेन करेंसीज आप होल्ड कर सकते हैं, राइट। आप डॉलर्स वहां पर होल्ड कर सकते हैं। और कल को अगर आपको लगे किसी प्रकार की कोई पेमेंट करनी है, आप कोई पैसा बाहर भेजना चाहते हैं, किसी प्रकार की एजुकेशन फीस की पेमेंट करना चाहते हैं, डोनेशन करना चाहते हैं, गिफ्ट देना चाहते हैं, इन्वेस्टमेंट्स करना चाहते हैं, तो उस केस में ये पर्टिकुलर अकाउंट्स फिर आपके द्वारा वहां पर यूज किए जा सकते हैं, राइट। अब बेसिकली क्या इससे पहले तक जो आपके इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज सेंटर थे, क्या उनके माध्यम से पेमेंट नहीं की जा सकती थी? जी हाँ, बिल्कुल की जाती थी, बट वो बहुत ही लिमिटेड था, रिस्ट्रिक्टेड था कि आप वो जो पर्टिकुलर वहां पर आईएफएससी के माध्यम से रेमिटेंसेस दे रहे थे या वहां पर पेमेंट कर रहे थे, वो सिर्फ और सिर्फ इन्वेस्टमेंट पर्पसेस के लिए था, जो कि आपके सिक्योरिटीज में की जा सकती थी, राइट, एक्सेप्ट फॉर those जो कि आपके इंडियन एंटिटीज द्वारा यहाँ पर इशू की गई हैं, या यदि आप किसी कुछ ऐसी डेजिग्नेटेड फॉरेन यूनिवर्सिटीज है जिनको रिकग्निशन वहां पर मिली है, उनकी आप फीस यहाँ पर पे करना चाहते हैं। बट अब इस मूव के चलते यहाँ पर आईएफएससी के थ्रू जो आपके अकाउंट्स खोले जा रहे हैं उसके माध्यम से आप डिफरेंट नेचर की पेमेंट्स वहां पर कर सकते हैं। आप डोनेशंस कर सकते हैं, आप गिफ्ट्स दे सकते हैं, आप किसी को वहाँ पर किसी प्रकार की इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो भी इन अकाउंट्स के माध्यम से यहाँ पर कर सकते हैं और ये completely under the liberalise remittance scheme है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर इस चीज़ को ध्यान में रखना। एंड कहीं ना कहीं जो एक बहुत नीड रहती थी हर एक इंडियन रेजिडेंट की जब भी उन्हें इस प्रकार के आउटवर्ड रेमिटेंसेस करने थे कि उन्हें अपने रुपी को बार बार डॉलर में कन्वर्ट करवाना पड़ता था, जिसकी वजह से करेंसी का जो एक्सचेंज रेट का जो रिस्क है वो भी यहाँ पर उन्हें बियर करना पड़ता था। अब वो रिस्क भी यहाँ पर कम हो पाएगा, वो उस समय पर भी डॉलर्स यहाँ पर खरीद पाएंगे जब उन्हें लगेगा कि चलो भैया यहाँ पर आपका डॉलर सस्ते में मिल रहा है, चलो खरीद लीजिए, कल को जरूरत पड़ सकती है तब हम इसे यहाँ पर यूटिलाइज कर लेंगे। अब यहाँ पर ये जो टर्म सामने आई है Liberalized Remittance Scheme, उसको क्विकली यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। अब अगेन वही चीज कि liberalise remittance scheme it is not related to inward remittances, it is related to outward remittances. Initiative है आरबीआई द्वारा जो कि अलाउ करता है इंडियन रेजिडेंट्स को to remit money abroad for various purposes. तो इसमें डिफरेंट डिफरेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको यहाँ पर दिए गए हैं, जैसे कि लिमिट। तो लिमिट की अगर हम बात करें तो ढाई लाख यूएस डॉलर्स की पर फाइनेंशियल ईयर की लिमिट है कि यहाँ पर इतना ही आप रेमिट कर सकते हैं, आउटवर्ड रेमिट कर सकते हैं। फ्रीक्वेंसी भी कोई लिमिट नहीं है कि आप जितनी मर्जी ट्रांजैक्शन यहाँ पर कर सकते हैं, उसके ऊपर कोई लिमिट नहीं है। फाइनल अमाउंट पर यहाँ पर, कम्युलेटिव अमाउंट पर यहाँ पर लिमिट लगाई गई है। अपार्ट फ्रॉम that ऐसा भी नहीं कि आपकी कोई रिस्ट्रिक्शन है कि आपको इसी करेंसी में यहाँ पर पेमेंट करनी नहीं, आप अपनी किसी भी कन्वर्टिबल फॉरेन करेंसी में वहां पर इजिली रेमिटेंसेस कर सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम that purpose के केस में अगर हम बात करें तो एजुकेशन हो गया, मेडिकल ट्रीटमेंट्स, ट्रैवल एक्सपेंसेस, आप बाहर किसी प्रकार की इन्वेस्टमेंट्स करना चाहते हैं, गिफ्टिंग पर्पसेस, उन सभी में आपके Liberalized Remittance Scheme यूज की जाती है। एक सिंपल सा सवाल मेरा आपसे ये है, कुछ एक पर्टिकुलर ऐसी ट्रांजैक्शंस हैं जिनमें Liberalized Remittance Scheme अलाउ नहीं की जाती। थोड़ा सोचिए इसके बारे में, रिसर्च कीजिए और कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। और एक और खास बात कि ये पर्टिकुलर जो स्कीम है किसके लिए अवेलेबल है, तो ये पर्टिकुलर स्कीम अवेलेबल है for the residents of India, जो कि हमारे फेमा एक्ट के आधार पर यहाँ पर डिफाइन किए जाते हैं। तो यहाँ पर क्या companies, trust, Hindu undivided families, क्या इस प्रकार की एंटिटीज भी under the liberalise remittance scheme यहाँ पर आउटवर्ड रेमिटेंसेस कर सकती हैं? जी नहीं। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट जरूर ध्यान रखिएगा। अभी हमने रिसेंटली एक प्रीमिक्स भी कंडक्ट किया था, पांच सवाल हमने डिस्कस किए थे एक्सटर्नल सेक्टर में, वहां पर भी इस पर्टिकुलर स्कीम से रिलेटेड हमने सवाल डिस्कस किया था। अगर आपने नहीं देखा है तो आपको अभी तक लिंक यहाँ पर दिख गया होगा उस प्रीमिक्स का, जाके उन पांच क्वेश्चंस को भी जरूर अटेम्प्ट कीजिए, राइट। तो ये रही बेसिकली आपकी Liberalized Remittance Scheme. अब यहाँ पर जो मूव रखा गया है आरबीआई द्वारा कि अब आप आईएफएससी में जाके अपने फॉरेन करेंसी अकाउंट्स खोल सकते हैं, तो उसके माध्यम से कहीं ना कहीं अब इंडियन इंडिविजुअल्स अपने फंड्स यहाँ पर मेंटेन कर सकते हैं by keeping them in the Indian financial system and उस प्रकार से ग्लोबल फाइनेंशियल एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट भी कर पाएंगे। अपार्ट फ्रॉम that, इस पर्टिकुलर डेवलपमेंट के चलते जो बहुत सारे हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स थे वो अपने इस प्रकार के अकाउंट्स खोलते थे दुबई में या सिंगापुर में कि वहां पर उन्हें कभी भी कोई जरूरत पड़े कोई पेमेंट करने की तो उन अकाउंट्स के माध्यम से वहां पर वो कर सकें।
अब वो जो इनकी एक रिक्वायरमेंट रहती थी बाहर वैसे अकाउंट्स खोलने की, फिर उसके लिए उतने चार्जेस वहां पर पे करने की, अब वो जो पर्टिकुलर एक रिक्वायरमेंट थी वो उनकी कम हो जाएगी। अब वो इस प्रकार से आईएफएससीज में भी अपने अकाउंट्स खोल के अपने जो भी पर्पसेस हैं उनको यहाँ पर पूरा कर सकते हैं। सबसे क्रूशियल एस्पेक्ट जो कि हमने पहले भी डिस्कस किया कि by the means of opening such kind of foreign currency accounts at the GIFT IFSC, कहीं ना कहीं अब जो इंडियन रेजिडेंट्स हैं, जब उनको बाहर पैसा भेजना होता था तो कई बार करेंसी अगर बहुत डिप्रिशिएट हो चुकी है तो उनको ज़्यादा रुपया खर्च करना पड़ता था उस तरीके से डॉलर एक्वायर करने में, किसी भी तरीके की फॉरेन करेंसी को एक्वायर करने में। अब वो उस प्रकार के करेंसी रिस्क या करेंसी डिप्रिसिएशन का जो रिस्क था उसको अवॉइड कर पाएंगे, मिटिगेट कर पाएंगे। पहले से ही अपनी इन करेंसीज को कॉमुलेट करके रख सकते हैं इन अकाउंट्स में, एंड फर्दर अपने जब भी पर्पसेज आएंगे उस प्रकार के खर्चा करने के तो उस समय पे इन्हें यूज किया जा सकता है। तो ये है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि आपको ध्यान रखने हैं with respect to this particular move. और हमने बहुत बार देखा कि इस तरीके के अतरंगी टॉपिक से यूपीएससी सवाल पूछ लेता है, तो भैया आपके लिए पूरा नोट्स यहाँ पर अवेलेबल हो चुका है इस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड। आई होप सभी चीज़ें आपको यहाँ पर समझ में आ गई हों। जाते जाते एक और इन्फॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पर देना चाहूँगा कि सिंस Test Series एक बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले करता है आपकी ओवरऑल प्रिपरेशन में, तो जाहिर सी बात है आपको उस प्रकार की Test Series की यहाँ पर आवश्यकता रहेगी जो कि आपकी कंप्लीट कवरेज भी करे सिलेबस की, करंट अफेयर्स की भी, मल्टीपल रिवीजन भी करवा सके, apart from that detailed explanation में आपको क्लैरिटी भी डेवलप हो सके। तो भैया ये सारी चीज़ें हमारी शिखर Test Series में यहाँ पर अवेलेबल हैं, जाके चेकआउट कीजिए इसे, एनरोल कीजिए इस पर्टिकुलर Test Series में, एंड अपना जो प्रिपरेशन को टेस्ट करने का जो एक ऑब्जेक्टिव रहता है उसको और बेहतर कीजिए। चलिए, जो आपसे होमवर्क पूछा गया था जरूर उसको कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। So that will be all, all the very best, have a good preparation.